नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर उपस्थित हैं एनसीएल का जो पेपर 27/12/2020 को हुआ है, इसका सेकंड पार्ट लेकर। इससे पहले भी एक इसका पहला पार्ट अपलोड कर दिया गया है, आप चाहे तो उसे देख सकते हैं और उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो चलिए फिर दोस्तों देखते हैं अब इसके दूसरे पार्ट में कैसे क्वेश्चन आए थे। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फिर दोस्तों देखते हैं, अब अब देखते हैं क्वेश्चन पेपर में जो आधा जो पैटर्न है टेक्निकल का वो ट्रांसफार्मर से ही संबंधित पूछा गया है। और अब नज़र मारते हैं कि ट्रांसफार्मर के कितने क्वेश्चन एग्जाम में आपको आए हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इस वाले क्वेश्चन की, यानी शून्य लोड, आप देख रहे होंगे ये वाला शून्य लोड भार पर ट्रांसफार्मर द्वारा लिया गया करंट, यानी शून्य लोड भार पर जो ट्रांसफार्मर करंट लेता है वो आपका वो पश्चिगामी होता है, वो, वो आपका 80 डिग्री जो अप्लाइड वोल्टेज से पश्चिगामी होता है। तो राइट आंसर आपका इसमें ए रहने वाला है। और आगे चलते हैं दोस्तों, यानी ये वाला क्वेश्चन की बात करते हैं, एक ट्रांसफार्मर पर शॉर्ट सर्किट परीक्षण क्या देता है, यानी शॉर्ट सर्किट परीक्षण करने के लिए किस के किस उद्देश्य के लिए ट्रांसफार्मर पर शॉर्ट सर्किट परीक्षण किया जाता है। तो आपका इस पर पूर्ण भार पर जो ताम्र हानियाँ होती हैं उसे ज्ञात करने के लिए आपका शॉर्ट सर्किट टेस्ट किया जाता है। तो राइट आंसर इसका ए रहने वाला है। और आगे बात करते हैं उच्च ट्रांसफार्मर कितने वृद्धि करता है, यानी आपका स्टेप अप और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया है स्टेप अप ट्रांसफार्मर किसमें वृद्धि करता है, तो आपका वोल्टेज में वृद्धि करता है और आपका करंट में कमी करता है। तो राइट आंसर इसमें आपका सी रहने वाला है। आगे चलते हैं, इस वाले क्वेश्चन की बात करते हैं, या इन स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, यानी स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में क्या होता है। तो राइट आंसर आपका जो आपका स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है उसमें जो आपका सेकेंडरी टर्नों की जो संख्या होती है वो प्राइमरी टर्नों की संख्या से आपकी कम ही होती है। तो राइट आंसर इसमें आपका ए रहने वाला है। और अगला क्वेश्चन की बात करें तो यानी उच्च आवर्ती ट्रांसफार्मर में क्या होता है, यानी किसका प्रयोग किया जाता है, तो आपका इसमें राइट आंसर सी रहने वाला है, यानी फेराइट कोर का प्रयोग किया जाता है हाई फ्रीक्वेंसी ट्रांसफार्मर के लिए। और आगे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन की बात करते हैं, यानी यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक ट्रांसफार्मर पर ओपन सर्किट टेस्ट किस लिए किया जाता है, तो आपका कोर लॉस ज्ञात करने के लिए आपका ट्रांसफार्मर पर ओपन सर्किट टेस्ट किया जाता है। इसी के विपरीत पहले क्वेश्चन पूछा गया था शॉर्ट सर्किट किसके लिए, या तो ताम्र हानि ज्ञात करने के लिए आपका शॉर्ट सर्किट टेस्ट किया जाता है। तो राइट आंसर इसमें ए रहने वाला है। और अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, एक ट्रांसफार्मर में रिसाव प्रवाह निम्न पर निर्भर करता है, यानी जो आपका लीकेज जो फ्लक्स लीकेज यानी जो आपका the leakage flux in a transformer depend on, तो आपका लीकेज फ्लक्स आपका किस पर डिपेंड करता है? तो लीकेज फ्लक्स आपका लोड करंट पर डिपेंड करता है। तो राइट आंसर इसमें आपका ए रहने वाला है। और आगे अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ट्रांसफार्मर एक नियमित परीक्षण नहीं है? यानी कौन सा आपका रूटीन टेस्ट, टेस्ट आपके रूटीन टेस्ट और टाइप टेस्ट होते हैं, तो इसमें आपका कौन सा रूटीन टेस्ट नहीं है? तो आपका इसमें रेडियो इंटरफेरेंस इसका राइट आंसर रहने वाला है। ये आपका रूटीन टेस्ट के अंतर्गत नहीं आता है, ये आपका टाइप टेस्ट के अंतर्गत आता है। तो राइट आंसर इसमें आपका बी रहने वाला है। आगे चलते हैं, यदि एक ट्रांसफार्मर में पीक वोल्टेज प्राथमिक को दिया जाता है तो क्या होगा इसमें आपका? तो दोस्तों इस वाले क्वेश्चन में थोड़ा कंफ्यूजन है, तो राइट आंसर इसका ताम्र हानि कम होना चाहिए, तो राइट आंसर आपका सी हो सकता है। और आगे क्वेश्चन देखते हैं, इसमें पूछा गया है, ये आप देख रहे होंगे, एक ट्रांसफार्मर में ट्रांसफार्मर तेल का क्या कार्य होता है? तो एक ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर जो ऑयल होता है उसका कार्य इंसुलेशन और शीतलिंग दोनों ही प्रदान करना होता है। तो राइट आंसर इसमें आपका ए रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ट्रांसफार्मर में टेप चेंजर का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो ट्रांसफार्मर में टेप चेंजर का उपयोग आपका दिक्कत यानी सेकेंडरी वोल्टेज को आपका एडजस्टमेंट करने के लिए टेप चेंजर का प्रयोग किया जाता है। तो राइट आंसर आपका इसमें बी रहने वाला है। और आगे चलते हैं, एक ट्रांसफार्मर में अधिक करंट क्या प्रभावित करता है? यानी अधिक करंट से आपका इंसुलेशन की जो लाइफ होती है वो भी कम होती है, तापमान में वृद्धि होती है और यांत्रिक तनाव भी होता है। तो राइट आंसर इसमें आपका डी रहने वाला है। यानी उपरोक्त सभी, यानी ज़्यादा करंट होगी तो ये तीनों प्रभाव आपको देखने को मिल सकते हैं। आगे चलते हैं, एक करंट ट्रांसफार्मर का उपयोग निम्नलिखित में से किस उपकरण के साथ किया जाता है? यानी करंट ट्रांसफार्मर का उपयोग आपका एमीटर के साथ किया जाता है। तो राइट आंसर इसमें आपका ए रहने वाला है। और आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से क्या ट्रांसफार्मर पर एक फिटिंग नहीं है? यानी निम्नलिखित में से क्या ट्रांसफार्मर में उपयोग में नहीं लाया जाता है? तो ब्रीदर का उपयोग ट्रांसफार्मर में किया जाता है, कंजर्वेटर का भी किया जाता है, भूकुज रिले का भी किया जाता है और कम्यूटेटर का उपयोग नहीं किया जाता है। कम्यूटेटर का उपयोग आपका डीसी जनरेटर और मोटर में किया जाता है, जिसका कार्य एसी को डीसी और डीसी को एसी में कन्वर्ट होना रहता है। तो राइट आंसर इसका आपका डी रहने वाला है। और आगे देखते हैं दोस्तों, ट्रांसफार्मर की रिएक्टेंस किस पर निर्भर करती है? यानी the reactance of transformer depend on, यानी size of core, size of tank, leakage flux, all of these. यानी राइट आंसर इसका उपरोक्त सभी रहने वाला है। यानी रिएक्टेंस के कारण ये सभी होते हैं। और आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यदि सप्लाई वोल्टेज की आवृत्ति दोगुनी हो जाती है तो कौन सा लॉस आपका बढ़ जाता है? यानी फ्रीक्वेंसी बढ़ने से आपका जो आपकी एडी करंट लॉस हैं वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो राइट आंसर आपका इसमें ए रहने वाला है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से किस ट्रांसफार्मर में प्राथमिक वाइंडिंग का हिस्सा द्वितीयक वाइंडिंग के रूप में भी कार्य करता है? तो आपका एक ऑटो ट्रांसफार्मर ऐसा होता है जिसमें प्राथमिक और द्वितीयक वाइंडिंग एक ही होती है। तो राइट आंसर आपका डी रहने वाला है। तो दोस्तों लगभग काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ट्रांसफार्मर से, और आगे देखते हैं और भी कितने क्वेश्चन हैं जो ट्रांसफार्मर संबंधित पूछे गए हैं। दोस्तों थोड़ा माफ़ी चाहूँगा जो आपको क्वेश्चन पेपर थोड़ा दिखाई देने में प्रॉब्लम हो रही होगी, तो जो मैं बोल रहा हूँ उस पर आपको ध्यान देना है। यानी भूकोज रिले का उपयोग किस ट्रांसफार्मर पर किया जाता है? ऑप्शन है आपके वायु शीतली ट्रांसफार्मर, तेल शीतली ट्रांसफार्मर, वेल्डिंग ट्रांसफार्मर और फर्नेस ट्रांसफार्मर। यानी जो आपका भूकोज रिले प्रयोग की जाती है इसको गैस दाब रिले भी कहते हैं। तो आपका ऑयल जो कूल ट्रांसफार्मर होते हैं उसी पर इसका प्रयोग किया जाता है, क्योंकि जब तापमान बढ़ने से ऑयल का प्रेशर बढ़ता है तभी जाकर ये ऑपरेट हो जाती है। तो राइट आंसर आपका बी रहने वाला है। आगे चलते हैं, एक वितरण ट्रांसफार्मर में सामान्यतः यानी एक डिस्ट्रीब्यूशन जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें क्या होता है, तो आपकी कोर लॉस ताम्रहानियाँ से कम होती हैं। तो राइट आंसर इसमें आपका सी रहने वाला है। और आगे चलते हैं, भूकोज रिले ट्रांसफार्मर में कार्य करेगी जब, यानी कब कार्य करेगी, तो जो ट्रांसफार्मर में आपका लार्ज इंटरनल फॉल्ट यानी बड़ा आंतरिक दोष हो जाएगा तभी आपकी भूकोज रिले आपकी ऑपरेट हो जाएगी। तो राइट आंसर इसका आपके ए रहने वाला है। और आगे चलते हैं दोस्तों, एक सॉरी एक ट्रांसफार्मर में शून्य वोल्टेज नियमन कब होता है? तो दोस्तों यानी आपका इन इंग्लिश में देख लेते हैं, transformer can zero voltage regulation at the, यानी आपका यानी जब पश्चिगामी आपका पावर फैक्टर होता है तो आपकी पॉजिटिव हो जाती है और लीडिंग पावर फैक्टर जो होता है उस पर आपकी नेगेटिव हो जाती है। तो राइट आंसर इसमें आपका डी रहने वाला है, यानी यूनिटी पावर फैक्टर पर आपका ट्रांसफार्मर का जो वोल्टेज नियमन है वो आपका यूनिटी यानी जीरो रहता है। आगे चलते हैं, एक ऑटो ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है, यानी ऑटो ट्रांसफार्मर का उपयोग कब किया जाता है? तो राइट आंसर आपका बी रहने वाला है, यानी ताम्रहानियाँ कम हो, हो तब इसका प्रयोग किया जाता है। आगे चलते हैं, यदि ट्रांसफार्मर में कोर तांबे की बनी हो तो कब क्या होगा? तो आपकी तो आपकी जो हिस्टेरिस हानियाँ हैं वो आपकी अधिक हो जाएंगी। तो राइट आंसर आपका सी रहने वाला है। आगे चलते हैं, लोड अवस्था में दो समान ट्रांसफार्मर की दक्षता किसके द्वारा ज्ञात की जाती है? तो आपकी बैक टू बैक परीक्षण होता है जिसमें दो ट्रांस समान दक्षता के ट्रांसफार्मर होते हैं, तो ये राइट आंसर इसका आपका ए रहने वाला है। आगे चलते हैं, यदि एक ट्रांसफार्मर कोर तांबे से बना है और कॉइल स्टील की बनी है तो क्या होगा? तो दोस्तों तो दोस्तों वाइंडिंग में आपका ताम्र हानियाँ अधिक हो सकती हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन पर थोड़ा कंफ्यूजन है, तो मेरे हिसाब से जो राइट आंसर इसका वाइंडिंग में ताम्र हानियाँ अधिक होनी चाहिए। आगे चलते हैं, एक ट्रांसफार्मर में निम्नलिखित में से कौन सा हास पूर्ण भार पर भी शून्य रहता है? यानी कौन सा लॉस जो रहता है वो आपका शून्य रहता है, तो आपका घर्षण हानियाँ जो होती हैं वो ट्रांसफार्मर में शून्य रहती हैं। आगे चलते हैं, स्कॉट कनस में मुख्य ट्रांसफार्मर के केंद्रीय टेप होता है, तो आपका द्वितीयक वाइंडिंग पर इसका राइट आंसर रहने वाला है। और दोस्तों आगे देखते हैं और भी कुछ क्वेश्चन है जो ट्रांसफार्मर से संबंधित पूछे हैं, तो आप वीडियो में प्लीज़ अंत तक बने रहें। दोस्तों ये भी कुछ क्वेश्चन हैं जो ट्रांसफार्मर से ही पूछे गए हैं। ये आप देख रहे हैं कुछ दो तीन न्यूमेरिकल क्वेश्चन हैं, इन्हें आप खुद भी सॉल्व कर सकते हैं और इनका आंसर निकाल सकते हैं। और आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या घटता है यदि ट्रांसफार्मर कोर पटलित की जाए? तो पटलित करने पर आपकी भंवर धारा हानि कम हो जाती है, तो राइट आंसर बी रहने वाला है। ट्रांसफार्मर में लोहा हानियाँ कहाँ होती हैं? तो आपकी कोर में जो होती हैं वो आपकी लोहा हानियाँ होती हैं, तो राइट आंसर आपका ए रहने वाला है। और आगे देखते हैं, शून्य लोड अवस्था में निम्नलिखित में से कौन सा लॉस नगण्य होता है? तो शून्य लोड अवस्था में जो आपकी जो कॉपर लॉस होते हैं वो आपके कम ही होते हैं। ट्रांसफार्मर में ताम्र हानियाँ कहाँ होती हैं? तो ट्रांसफार्मर में ताम्र हानियाँ आपकी वाइंडिंग में होती हैं, तो राइट आंसर आपका बी रहने वाला है। और आगे चलते हैं, एक ट्रांसफार्मर में किस दशा में अधिकतम दक्षता होगी? यानी एक कंडीशन होती है जब आयरन लॉस बराबर कॉपर लॉस के होता है तो आपकी दक्षता अधिकतम दक्षता होती है, तो राइट आंसर आपका सी रहने वाला है। आगे चलते हैं, एक ट्रांसफार्मर कोर में भंवर धारा हास को किस प्रकार कम किया जा सकता है? तो पटलों की मोटाई कम करके इनकी जो लॉस है इसको कम किया जा सकता है, तो राइट आंसर आपका ए रहने वाला है। और आगे देखते हैं, एक ट्रांसफार्मर में प्राथमिक और द्वितीयक सर्किट के वे चुंबकीय युग किस प्रकार से बढ़ाया जा सकता है? तो आपका इंग्लिश में देख लेते हैं, in a transformer the magnetic coupling between the primary and second circuit can be increase by, यानी किस प्रकार इसका बढ़ाया जा सकता है? तो यूजिंग, तो राइट आंसर आपका यूजिंग, यहाँ पर आप देख रहे होंगे Using the magnetic core low reluctance, यानी लो रिलक्टेंस का जो मटेरियल है वो यूज़ करना होगा, तो इसकी आपको इसमें सुधार किया जा सकता है चुंबकीय युग्मन में। आगे चलते हैं, ट्रांसफार्मर में कौन सा हास लोड के साथ मुख्य रूप से बदलता है, यानी लोड के साथ जो बदलने वाली हानियां होती हैं वो आपकी ताम्र हानियां लोड के साथ बदलती रहती हैं। एक ट्रांसफार्मर में जो आपका पावर फैक्टर होता है वो किस पर निर्भर करता है, तो वो आपका लोड के पावर फैक्टर पर निर्भर करता है। दोस्तों देखते हैं और भी क्वेश्चन, तो प्लीज़ वीडियो में अंत। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कोरोना सामान्य तब होता है जब कंडक्टर के आसपास हवा में इलेक्ट्रोस्टैटिक तनाव कितना होता है, यानी अधिकतम की बात करें तो अधिकतम आपका 30 केवी इसमें राइट आंसर रहने वाला है। और आपका आरएमएस की बात करें तो इसमें 22 केवी आपका आरएमएस होना चाहिए था, तो राइट आंसर आपका ए रहने वाला है। आगे चलते हैं, यदि बिजली की, ये क्वेश्चन पहले भी हम बता चुके हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, एक प्रत्यावर्ती धारा जब कंडक्टर से गुजरती है तो क्या होता है। तो इससे पहले बात कर लेते हैं, जब डीसी धारा जो आपका एक कंडक्टर में से गुजरती है तो आपकी समान रूप से प्रभावित, यानी आपका गुजरती है समान रूप से, यानी यहाँ पर भी आपकी समान होगी, यहाँ पर भी आपकी समान होगी, यहाँ पर भी आपकी समान होगी। और इसके विपरीत अब बात कर लेते हैं एसी, एसी में तो एसी में आपका कोर की तुलना में वो आपकी बाहर की तरफ, यानी यहाँ से यहाँ की तुलना में यहाँ आपकी ज़्यादा आपकी वितरित होती है, और ये कारण जो होता है स्किन इफेक्ट के कारण होता है। तो राइट आंसर आपका यानी आप देख रहे होंगे एक कंडक्टर का प्रवाही प्रतिरोध ओमिक प्रतिरोध के समान होगा यदि आपका जो करंट कंडक्टर क्रॉस के समान रूप से वितरित रहेगा। तो राइट आंसर इसमें आपका डी रहने वाला है। आगे चलते हैं, स्किन जो प्रभाव है वो आपका निर्भर करता है, यानी वो इसके आकार पर भी निर्भर करता है, इसकी फ्रिक्वेंसी पर भी निर्भर करता है, और जो कंडक्टर पदार्थ की प्रतिरोधकता है इस पर भी निर्भर करता है। तो राइट आंसर इसमें आपका डी रहने वाला है। और आगे चलते हैं, Overhead line, overhead transmission line में कैपेसिटिव प्रभाव को उपेक्षित किया जा सकता है यदि लाइन की लंबाई कितने से कम हो। यानी जो आपकी जो कैपेसिटिव जो प्रभाव होता है, यानी आपके तीन प्रकार के परिचालन होते हैं, कैपेसिटिव आपका आर, एल और सी। यानी जो आपकी शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन जो होती हैं वो आपकी 80 किलोमीटर से जो कम आपकी लाइन होती हैं वो आपकी शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन के अंतर्गत आती हैं और उसमें कैपेसिटिव प्रभाव को नगण्य रखा जाता है। तो राइट आंसर इसमें आपका 80 किलोमीटर रहने वाला है। यदि लाइन की लंबाई इतने से कम रहेगी 80 किलोमीटर से तो कैपेसिटिव स्क्वायर, कैपेसिटिव का जो प्रभाव है उसको नगण्य माना जा सकता है। और आगे चलते हैं, ओवरहेड लाइन के लिए सर्ज इम्पीडेंस आपका कितना होना चाहिए? तो आपका ओवरहेड लाइन के लिए सर्ज इम्पीडेंस आपका 100 से 200 ओम के बीच होना चाहिए। तो राइट आंसर आपका इसमें सी रहने वाला है। और आगे चलते हैं, पिन इंसुलेटर सामान्यतः लगभग वोल्टेज तक उपयोग किया जाता है, तो पिन इंसुलेटर का प्रयोग आपका 33 वोल्टेज तक किया जाता है। तो राइट आंसर आपका सी रहने वाला है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस परीक्षा में ट्रांसफार्मर से संबंधित कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो दोस्तों आप इसी से अनुमान लगा सकते हैं कि पेपर आपका कितना आ, कैसा आया है। यानी मेरे हिसाब से जो आपका इजी टू मॉडरेट पेपर आया है, ज़्यादा टफ पेपर नहीं आया है। कुछ क्वेश्चन हैं जो आपके थोड़ा हार्ड पूछ लिए गए हैं, वरना क्वेश्चन पेपर में आपका कोई परेशानी नहीं है। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप नॉन टेक पार्ट का वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट करके हमें अवश्य बताएं, आपको वो भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो thank you for watching this video. मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक बने रहें हमारे चैनल पर। धन्यवाद दोस्तों।